हेलो फ्रेंड्स आप सभी को अपना मेडिकल टिप्स के यूटूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं मोदी केर का संदार प्रोडॉक्ट असलो का हाइड्रेटिंग पपाया एंड हविस्कोस मैसुराइजर की तो सबसे पहले जानेंगे मैसुराजर होता क्या है और इसको लगाने से क्या क्या फायदे है क्या नुकसान है तो पूरी जैनकारी लेने के लिए वीडियो के आखरी तक बने रहे हैं तो दोस्तों सबसे पहले मैं बता देना चाहूंगा कि अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है और आपको बंदी जनकारी लेनी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाला मेरा हर वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंचे तो दोस्तों यह मस्चुराजर होता क्या है तो मैं शुराजर और एक नमी युक्त पदारत है जो कि हमारे स्कीन को हाइडरेट करने का क मिस्टी अब पॉट्वेक्ट है इसे लगाने से हमारे अस्कीन को भूग सारे फायदे मिलते हैं जैसे की चीन से रहादि लाती है चीहरे पर चंकिसी निसान को धिर्य धिरे कंप कर देती है और सुषिन को जो को खतम खर देती है जैसे कि मूढ़ापा दिखने से बचाता है जैसे अस्कीन पर जूरी आने लगती है ताउचा बेजा रुखा हो जाता है चेहरे पर लाइट नहीं रहता है और अस्कीन को स्वस्त कुमल मुलाइम बनाती है मैस्चुराइजर जो है हमारे स्कीन को हाइड्रेट भी करता है और अस्कीन के पानी की कौमी को दूर करता है जै इसका प्राइस दो सव तीर सेट रुपए अब बात करते हैं कि मैं शुराजर लगाने का सही तरीका क्या है तो सबसे पहले किसी अच्छे से फिस्वास से अपने चेहरे को अच्छी तरह से साप कर लें धो लें उसके बाद चेहरे को किसी तावल यारुमाल से पोच कर सुखा लें फिर इस मैंशुराजर को अपने चेहरे पर हलके हलके हांतों से मिला लेना है यानि चेहरे पर लगा लेना है इसके बाद किसी क्रीम को लगा सकते हैं अबर किसी को ओईली स्कीन है तो वह भी इस मैंशुराजर को लगा सकते हैं तो दोस्तों मैंशुराजर को हम हर समय लगा सकते हैं कोई जरूरी नहीं है कि हम ठंड के मौसम में भी ही लगाएं और मौसम में लगा सकते हैं अपने चेहरे को देखवाल करने के लिए जब हमारा स्कीन सूख जाता है तो हमारे स्कीन के छीद्रों को बंद कर देता है जिसकी वज़ासे हमारे चेहरे पर पिंप अल कार की कमी नहीं रहेगी और ताउचा मुलायम चमकदार गोरा बेदाग लगेगा तो दोस्तों वीडियो के आखिरी में बताना चाहेंगे कि अगर आपको मेरा वीडियो पसंद है तो मेरे वीडियो को लाइक कर दें शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले दन्ने बादू